Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं धनिया पुदीने की चटनी। इसमें डलेगा इतना सा धनिया, एक मुट्ठी, दो मुट्ठी मैंने पुदीना लिया है, 3 हरी मिर्ची है जो बहुत तीखी नहीं है, आजकल की मिर्ची ज़्यादा तीखी नहीं आती है। ये लहसुन मैं डाल रही हूँ 6 पीस। आपकी मर्जी हो चटनी में लहसुन डालें, नहीं मर्जी हो मत डालें। 2 लहसुन इसमें पिंक लहसुन थे, पिंक लहसुन, और 2-4 पीस ये थोड़े से क्रीमी से थे, अच्छे लग रहे हैं ना। चलिए आइए, एक नींबू और थोड़ा सा नमक टेस्ट के अनुसार। चलिए इनको डालते हैं। धो के अच्छे से 4-5 पानी मैंने रख दिया है। अब सब कुछ इसमें डाल देते हैं। धनिया अभी बड़ा बड़ा है इसलिए इसको हाथ से ही तोड़ के इसकी टहनियाँ भी डालते हैं, क्योंकि टहनियों में ही तो सारा फ्लेवर आता है। सारी सफाई करके हल्की फुल्की टहनियाँ भी डाली है मैंने। आपकी मर्जी, आप नहीं डालना चाहते मत डालना। अब इसमें नींबू निचोड़ते हैं, एक पूरा नींबू जाएगा। अगर आपको खट्टा कम लग रहा होगा तो हाफ नींबू और डाल सकते हैं। आधा चम्मच नमक। इसको ग्राइंड करते हैं। थोड़ा सा पानी डालते हैं इसमें, ज़्यादा नहीं डालेंगे नहीं तो हमारी चटनी पतली हो जाएगी। करते हैं ग्राइंड। अब देखें इसका कलर, खुशबू कितनी अच्छी आई है। ये हमारी सुजाता की मिक्सी है, ये देखो, वाह। अब चटनी को सारे बॉल में कर दिया मैंने। कैसी लग रही है? <clears throat> आप भी घर पे बनाना और मुझे बताना, कमेंट करना। लग रही है ना ग्रीन ग्रीन, बहुत अच्छी।
अब हमारी चटनी रेडी। पकौड़ों के साथ खाइए, डोसे के साथ खाइए, किसी के भी साथ खाइए, रोटी सब्जी पराठा के साथ खाइए, सैंडविच में लगा के खाइए, कुछ भी खा सकते हैं। Okay guys, bye bye.